ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Gyan Shastra में आप सबका स्वागत है। हिंदू धर्म ग्रंथ के मुताबिक भगवान विष्णु ने धर्म की रक्षा के लिए बहुत से अवतार लिए हैं। इसके साथ ही कई रूप भी धारण करके संसार का कल्याण भी किया है। इन्हीं में से एक है श्री हरि का मोहिनी अवतार। ये बेहद खास माना जाता है। हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी पर मोहिनी एकादशी का व्रत रखा जाता है। मान्यता है कि इस दिन जो भी व्यक्ति व्रत करता है उसे मोह माया से छुटकारा मिल जाता है। साथ ही मानसिक शांति के साथ जीवन के सुख और सफलता भी मिलती है। इस दिन भगवान विष्णु को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए भक्त पूरे विधि विधान से व्रत रखते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि मोहिनी एकादशी का व्रत कब पड़ रहा है, इस व्रत के क्या शुभ मुहूर्त है, क्या पूजाविधि है, क्या पारण का समय है और व्रत को पूर्ण करने के लिए इस दिन हम कौन सी कथा पढ़ें। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इस साल 2024 में मोहिनी एकादशी व्रत 19 मई 2024 दिन रविवार के दिन रखा जाएगा। मोहिनी एकादशी के व्रत के बारे में मान्यता है कि इस व्रत के प्रभाव से हजार गोदान के बराबर फल प्राप्त होता है। पंचांग के अनुसार वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 18 मई 2024 को सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट से शुरू होगी और अगले दिन 19 मई 2024 को दोपहर एक बज के पचास मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। मोहिनी एकादशी की पूजा का शुभ मुहूर्त 19 तारीख को सुबह सात बजकर दस मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के अट्ठारह मिनट तक रहेगा। वहीं व्रत का पारण 20 मई को सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर के सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। हरिवासर का समय 20 मई को शाम को आठ बज के बाईस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस दिन सूर्योदय सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम को छः बजकर अट्ठावन मिनट पे होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बज के ग्यारह मिनट से सुबह चार बज के उनसठ मिनट तक रहेगा। इस दिन अमृत योग 19 मई को सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से 20 मई को सुबह तीन बजकर सोलह मिनट तक रहेगा।
व्रज योग 18 मई को सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट से 19 मई को सुबह ग्यारह बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा। सिद्धि योग 18 मई सुबह ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से 19 मई को सुबह बारह बज के ग्यारह मिनट तक रहेगा। और राहु काल शाम को पाँच बजकर उन्नीस मिनट से शाम को छः बज के अट्ठावन मिनट तक रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक समुद्र मंथन के बाद जब देव दानवों में अमृत से भरा कलश पाने के लिए विवाद हो गया था, तब वैशाख शुक्ल पक्ष की एकादशी को भगवान विष्णु ने मोहिनी नामक स्त्री का रूप धारण किया था। मोहिनी रूप में भगवान विष्णु ने दानवों को मोहित कर लिया था और उनसे अमृत भरा कलश लेकर के देवताओं के हवाले कर दिया, जिसे पीकर सभी देवता अमर हो गए थे। कहते हैं तभी से वैशाख शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोहिनी एकादशी के नाम से जाना जाने लगा। दोस्तों, मोहिनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लेना चाहिए और घर की, विशेषकर पूजा घर की साफ सफाई करें। विष्णु भगवान जी की प्रतिमा को स्थापित करके उनका अभिषेक करें। उन्हें पीले कपड़ों से सजाएं और पीले चंदन का तिलक लगाएं। विष्णु जी की मूर्ति के सामने देसी घी का दीपक जलाएं और पूरी श्रद्धा के साथ एकादशी का व्रत करने का संकल्प लें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप और विष्णु सहस्रनाम का पाठ करें। इसके बाद श्रीहरि को पंचामृत और तुलसी के पत्ते अर्पित करें। फिर पूजा का समापन करें और आरती करें। शाम के समय विष्णु भगवान की पूजा विधि विधान से करें। फिर अगले दिन द्वादशी तिथि में पूजा के बाद व्रत का पारण करें और पारण के बाद गरीबों और ब्राह्मणों को भोजन खिलाएं, साथ ही दक्षिणा दें। एकादशी तिथि के दिन किसी के बारे में बुरा बिल्कुल भी ना बोले, ना ही बुरा सोचे। पद्म पुराण और विष्णु पुराण में मोहिनी एकादशी के व्रत के महत्व के बारे में बताया गया है कि इस व्रत को करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और जो व्यक्ति सच्चे मन से इस व्रत को करता है उसकी सभी कामनाएं पूरी होती हैं। इसके अलावा ये भी कहते हैं कि मोहिनी एकादशी का व्रत करने से मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। दोस्तों, कोई भी व्रत बिना व्रत कथा के पूर्ण नहीं होता है। चलिए जानते हैं कि मोहिनी एकादशी के दिन हमें कौन सी व्रत कथा पढ़नी या सुननी चाहिए। मोहिनी की एकादशी की व्रत कथा के अनुसार सरस्वती नदी के तट पर भद्रावती नाम की एक नगरी में द्युतिमान नाम का चंद्रवंशी राजा राज करता था। वहाँ धन धान्य से संपन्न और पुण्यवान धनपाल नामक वैश्य भी रहता था। वो अत्यंत धर्मालु और विष्णु जी का भक्त था। उसने नगर में अनेक भोजनालय, पियाऊ, कुएं, सरोवर, धर्मशाला आदि बनवाए थे। सड़कों पर आम, जामुन, नीम आदि के अनेक वृक्ष भी लगवाए थे।
उसके पांच पुत्र थे, सुमना, सुदुद्धि, मेधावी, सुकृति और धृष्टबुद्धि। इनमें से पांचवा पुत्र धृष्टबुद्धि महापापी था। वो पितर आदि को नहीं मानता था। वो वेश्या, दुराचारी मनुष्यों की संगति में रहकर जुआ खेलता और पराई स्त्री के साथ भोग विलास करता और मांस मदिरा का सेवन भी करता था। इसी प्रकार से अनेकों कर्मों में वह पिता के धन को नष्ट करता रहता था। इन्हीं कारणों से त्रस्त होकर पिता ने उसे घर से निकाल दिया था। घर से बाहर निकलने के बाद वो अपने गहने बेचकर अपना निर्वाह करने लगा। जब सब कुछ नष्ट हो गया तो वैश्या और दुराचारी साथियों ने उसका साथ छोड़ दिया। अब वो भूख प्यास से अति दुखी रहने लगा। कोई सहारा ना देख चोरी करना सीख गया। एक बार पकड़ा गया तो वैश्य का पुत्र जानकर चेतावनी देकर छोड़ दिया गया, मगर दूसरी बार फिर पकड़ में आया। राजाज्ञा से इस बार उसे कारागार में डाल दिया गया। कारागार में उसे अत्यंत दुख हुए। बाद में राजा ने उसे नगरी से निकल जाने को कह दिया। वो नगरी से निकलकर वन में चला गया। वहां वन्य पशु पक्षियों को मारकर खाने लगा। कुछ समय के पश्चात वो बहेलिया बन गया और धनुष बाण लेकर पशु पक्षियों को मार मार कर खाने लगा। एक दिन भूख प्यास से व्यथित होकर वो खाने की तलाश में घूमता हुआ कौंडिन्य ऋषि के आश्रम में पहुंचा। उस समय वैशाख माह था और ऋषि गंगा स्नान से आ रहे थे। उनके भीगे वस्त्रों के छींटे उस पर पड़ने से उसे कुछ सद्बुद्धि प्राप्त हुई। वो कौंडिन्य मुनि से हाथ जोड़कर कहने लगा कि हे मुनि, मैंने जीवन में बहुत पाप किए हैं। आप इन पापों से छूटने का कोई साधारण बिना धन का उपाय बताइए। उसके दीन वचन सुनकर मुनि ने प्रसन्न होकर कहा कि तुम वैशाख शुक्ल की मोहिनी नामक एकादशी का व्रत करो, इससे तुम्हारे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। मुनि के वचन सुनकर वो अत्यंत प्रसन्न हुआ और उनके द्वारा बताई गई विधि के अनुसार व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से उसके सभी पाप नष्ट हो गए और अंत में वह गरुड़ पर बैठकर विष्णु लोक को गया। अतः इस व्रत से मोह आदि सब नष्ट हो जाते हैं। संसार में इस व्रत से श्रेष्ठ कोई व्रत नहीं है। इसके महात्म्य को पढ़ने या सुनने से एक हजार गौदान का फल प्राप्त होता है। इस एकादशी की कथा वैशाख मास के दान का पुण्य देने में सक्षम है। अतः हर मनुष्य को ये व्रत अवश्य रखना चाहिए तथा कथा पढ़नी और सुननी चाहिए।
mohini ekadashi पर भगवान विष्णु की आराधना करने से जहां सुख समृद्धि बढ़ती है, वहीं शाश्वत शांति भी प्राप्त होती है। खासकर उनके मोहिनी रूप की पूजा करनी चाहिए। साथ ही भगवान विष्णु को चंदन और जौ चढ़ाने चाहिए, क्योंकि ये व्रत परम सात्विकता और आचरण की शुद्धि वाला व्रत होता है। इस दिन उपवास व्रत रखकर मोह माया के बंधन से मुक्त होने के लिए ये एकादशी व्रत बहुत लाभदायी है। अतः हमें अपने जीवन काल में धर्मानुकूल आचरण करते हुए मोक्ष प्राप्ति का मार्ग ढूंढना चाहिए। mohini ekadashi के अवसर पर श्रद्धालुओं को सुबह से ही पूजा पाठ, प्रातःकालीन आरती, सत्संग, एकादशी महात्म्य की कथा, प्रवचन सुनना चाहिए। साथ ही मोहिनी एकादशी की कथा भी सुननी चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु के मंत्रों का 108 बार जाप भी अवश्य करना चाहिए। वैशाख माह में गर्मी चरम पर होती है। ऐसे में mohini ekadashi के दिन राहगीरों को पानी पिलाएं और प्यासे पशु पक्षियों को पानी पिलाने की व्यवस्था करें। अन्न, जूते चप्पल, छाता का दान करें। इस दिन देवी लक्ष्मी के द्वादश नाम स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। दोस्तों, इस दिन चावल, लहसुन, प्याज, कोंदों का साग, गाजर, शलजम, पालक, गोभी, केला, आम, अंगूर, बादाम, पिस्ता, नमक, तेल, मांस, मसूर की दाल, शहद का सेवन नहीं करना चाहिए। तुलसी के पौधे में इस दिन जल अर्पित नहीं किया जाता है। इस दिन जुआ सट्टा ना खेलें। किसी भी प्रकार का नशा करना इस दिन वर्जित होता है। क्रोध, मिथ्या भाषण का त्याग, स्त्री प्रसंग इस दिन भूल से भी ना करें। इस दिन कांसे के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। किसी की निंदा करना, बहस करना या बुरी संगत में रहने का भी त्याग करें। ये भी कहा जाता है कि इस दिन दातून नहीं करना चाहिए। झाड़ू पोछा को इस दिन भूल से भी ना लगाएं, क्योंकि इससे सूक्ष्म जीवों का नाश होता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी मोहिनी एकादशी के विषय में। आप भी इस बार मोहिनी एकादशी का व्रत रखें और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करें। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।